इस साइंस फिक्शन कहानी की शुरुआत होती है उस भविष्य को दिखाते हुए जहां पर इंसान टेक्नोलॉजी के मामले में काफी आगे बढ़ चुके थे। अब तो इंसानों ने जेनेटिक इंजीनियरिंग में महारत हासिल कर ली होती है। वो लोगों के डीएनए तक चेंज कर सकते थे और उसी के हिसाब से इंसानों के बॉडी में चेंजेस हुआ करते। अब यहाँ पर वो समय आ चुका था जहाँ पर इंसान अपने बच्चों के डीएनए में चेंजेस करके उन्हें किसी भी तरीके की स्किल प्रोवाइड कर सकते थे। डीएनए के स्ट्रक्चर को चेंज करने से पैदा होने वाले बच्चों का दिमाग बाकी बच्चों से काफी ज्यादा तेज रहता और साथ ही साथ उन्हें कोई गंभीर बीमारी भी नहीं होती। डीएनए चेंज करके पैदा होने वाले बच्चों को फर्स्ट क्लास का दर्जा दिया जाता है। पर वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने बच्चों को नेचुरल तरीके से पैदा होने देने चाहते थे। वो तो उनके बॉडी में डीएनए का जरा भी चेंज नहीं करते और इन सारे बच्चों को सेकंड क्लास का दर्जा दिया जाता था। जो भी फर्स्ट क्लास के बच्चे जिनके डीएनए में चेंजेस करके पैदा किया गया है, वो पूरी तरीके से सर्वगुण संपन्न होते थे। इसीलिए ग्रो होने के बाद वो बड़ी बड़ी कंपनीज में अपनी जगह पहले से ही स्थापित करके रख लेते हैं। उन सभी को अच्छी अच्छी जगहों पर काफी बड़ी बड़ी जॉब मिलती थी। वहीं सेकंड क्लास वाले बच्चों को कोई इज्जत नहीं प्रोवाइड करता, उन्हें तो छोटी मोटी कंपनियों में कर्मचारी का रोल दे दिया जाता है। जिसका मतलब ये था कि फ्यूचर में आने के बावजूद भी डिस्क्रिमिनेशन खत्म नहीं हुआ होता। पहले अमीर और गरीब हुआ करते थे तो अब फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास होते हैं। अब हमें यहाँ पर जेरोमी नाम का एक लड़का दिखाया जाता है जो फर्स्ट क्लास होने के बावजूद भी एक मल्टी बिलियनियर स्पेस कंपनी में काम किया करता था। जेरोमी तो अपनी इस जॉब से बहुत ही ज्यादा खुश होता है क्योंकि उसने सेकंड क्लास होने के बावजूद भी किसी भी तरीके से इस जॉब को हासिल कर लिया था। बट वो पूरी कोशिश कर रहा होता है कि किसी को ये पता ही ना चले कि वो सेकंड क्लास से बिलोंग करता है। जेरोमी तो सारी सेफ्टी बरतते हुए अपने हाथों पर दूसरे के फिंगरप्रिंट्स लगाता रहता है, जिससे कि सिक्योरिटी वाले उसका पता ना लगा पाए। अब एक दिन जब जेरोमी अपने डेस्क पर बैठ के काम कर रहा था तब उसका बॉस आकर कहता है कि टाइटन ग्रह पर हम एक स्पेसशिप को भेज रहे हैं और तुम्हें उसके अंदर नेविगेटर का काम करना होगा। जेरोमी ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा खुश हो गया था क्योंकि वो इन्हीं सारी चीजों के लिए यहाँ पर आया होता है। उसे भी बड़े बड़े मिशंस में अपना योगदान देना था और काफी सारे पैसे कमाने थे। लेकिन यहाँ बॉस ने जेरोमी से कहा कि तुम्हें सारे मेडिकल टेस्ट से गुजरना होगा और उसके बाद ही तुम मिशन पर जा पाओगे। जेरोमी भी इस बात के लिए मान जाता है और अब उसने मेडिकल टेस्ट के अंदर अपने यूरिन और फिंगरप्रिंट नकली दिए थे जो कि बिलोंग करते हैं फर्स्ट क्लास से। इन्हीं सारी चीजों का यूज करके जेरोमी ने तो मेडिकल टेस्ट पास भी कर लिया था, यानी कि वो शुरुआत से ही इन सारी चीजों का प्लान कर रहा होता है कि वो इससे कैसे बचे। और अब जेरोमी टाइटन ग्रह पर जाने वाले मिशन में आराम से शामिल हो सकता था। अब जेरोमी जब बाहर आया तब उसे पता चला कि एक एम्प्लॉय की किसी ने बहुत ही बुरी तरीके से हत्या कर दी है। सारे एम्प्लॉयज जमा हो जाते हैं वहां पर देखने के लिए, लेकिन जेरोमी पता नहीं क्यों अजीब तरीके की सोच में चला गया था।
अब हमें फ्लैशबैक का थोड़ा सीन दिखाया जाता है जब जेरोमी पैदा हो रहा था। जेरोमी जब पैदा हुआ था तब उसके पेरेंट्स ने उसे नॉर्मल तरीके से पैदा किया होता है, यानी कि जेरोमी के बॉडी में कोई भी डीएनए चेंजेस नहीं किए गए थे और इस तरीके से जेरोमी सेकंड क्लास के बच्चे में शामिल हो गया। हालांकि जेरोमी के पेरेंट्स को बाद में जाकर इसका बहुत ही ज्यादा पछतावा हो रहा था। हमें ये बात पता चली कि जेरोमी का असली नाम विंसेंट था जो कि उसके पेरेंट्स ने रखा होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद ही उसके पेरेंट्स को बहुत ही ज्यादा पछतावा होने लगा अपनी इस डिसीजन पर। जब सारे चेकअप करने के बाद डॉक्टर्स ने बताया कि उनके बेटे को एक अजीब तरीके के हार्ट की डिसीज हो गई है और ये बच्चा आगे चल के ज्यादा से ज्यादा तीस साल तक ही जिंदा रहेगा। विंसेंट के माँ बाप इस बात से बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं कि उन्होंने डीएनए अप्लाई करने की टेक्निक को ना अपनाकर बड़ी गलती कर दी। इसीलिए उन्होंने डिसीजन लिया कि वो अपने आगे आने वाले बच्चों में वो डीएनए चेंजेस जरूर करेंगे। वो तो सारी स्कीम्स देखने के लिए डीएनए सेंटर में भी विजिट करने लग जाते हैं। कुछ ही महीनों के अंदर अंदर उनका एक दूसरा बेटा पैदा होता है जो कि डीएनए चेंज करके बनाया गया था। उसका नाम एंटोन रखा जाता है। एंटोन के डीएनए में चेंजेस होने के कारण उसे बीमारी तो छू भी नहीं सकती थी। भले ही एंटोन विंसेंट से छोटा था, लेकिन उसका पूरा जेनेटिक चेंज होने पर एंटोन के अंदर काफी सारी स्किल्स और एबिलिटीज आ जाती हैं। वो तो विंसेंट से भी काफी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा था। एंटोन के माँ बाप भी बहुत ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि उनका लड़का अब फर्स्ट क्लास से बिलोंग करता है। वहीं विंसेंट को ये सारी चीजें देखकर बहुत ही ज्यादा दुख होता था क्योंकि उसके खुद के पेरेंट्स ने तो उसे इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया था। अब धीरे धीरे दोनों भाई बड़े होते जाते हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स ने ज्यादा ध्यान एंटोन की तरफ ही दिया था। एंटोन को कोई टेंशन नहीं होती क्योंकि फर्स्ट क्लास बच्चा होने के कारण उसे किसी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब मिल जाएगी। लेकिन यहाँ विंसेंट भी चाहता था कि वो किसी स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में जाकर अच्छे से काम करे और वो इसकी तैयारी भी काफी अच्छे से करता है। लेकिन जब विंसेंट उस स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में इंटरव्यू देने के लिए गया तब उसके सेकंड क्लास होने के कारण विंसेंट को तुरंत ही रिजेक्ट कर दिया जाता है। विंसेंट इन सारी चीजों से काफी ज्यादा नाराज हो गया था। चौंकाने वाली बात ये थी कि जब वो घर पर आया तो उसके मॉम एंड डैड उसे ये एकदम डिस्करेज कर रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि सेकंड क्लास के बच्चे झाड़ू पोछा ही करने के लिए पैदा हुए हैं और विंसेंट के नसीब में भी शायद वही लिखा था। एंटोन और विंसेंट तो हर शाम को स्विमिंग करने के लिए जाया करते थे। स्विमिंग की रेस में एंटोन हमेशा ही विंसेंट से जीत जाया करता था, बट इस बार पता नहीं क्यों विंसेंट ने काफी प्रैक्टिस की होती है और उसने तो बड़ी आसानी से एंटोन को हरा भी दिया था। एंटोन से आगे निकलने पर विंसेंट ने देखा कि वो अचानक डूबने लगा है पानी के अंदर। विंसेंट तो तुरंत ही अपने भाई को बचाने के लिए जाता है और उसे किनारे पर पहुंचा देता है। एंटोन को तो भरोसा ही नहीं हो रहा था कि आखिर उसका ये बड़ा भाई जो कि सेकंड क्लास से बिलोंग करता था वो उसे कैसे हरा सकता है। उसके अंदर तो कोई पैदाइशी एबिलिटीज तो है ही नहीं। अब यहाँ विंसेंट को समझ में आ चुका था कि उसके पेरेंट्स उसे जरा भी सपोर्ट नहीं करने वाले और उसे ये बात भी पता होती है कि वो सिर्फ तीस साल तक ही जिंदा रह पाएगा। विंसेंट ने अब एक बहुत ही क्रिटिकल डिसीजन लिया और वो घर छोड़कर हमेशा के लिए चला गया। विंसेंट अब बाकी सेकंड क्लास लोगों की तरह एक स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में काम करने लगा था जो कि वहाँ के सफाई कर्मचारियों की जॉब होती है। विंसेंट के जैसे और भी सारे सेकंड क्लास लोगों को इसी टाइप की ही जॉब मिला करती थी।
लेकिन विंसेंट जिसमें सीखने की चाह थी वो इतने पर ही अपने आप को स्टॉप नहीं करना चाहता था। विंसेंट को जब भी साफ सफाई करने से टाइम मिलता तो वो स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आकर वहां की नेविगेशन टेक्नोलॉजी को अच्छे से सीखने लग जाता। ये सारी चीजें विंसेंट को करना काफी अच्छा लगता है, इसीलिए वो ये सीख रहा था। अब उसी ऑर्गेनाइजेशन में हमें एक मैनेजर को दिखाया जाता है जो कि विंसेंट को अच्छे से ट्रीटमेंट दे रहा था। लेकिन जब उसे पता चला कि विंसेंट सेकंड क्लास से बिलोंग करने के बावजूद भी एक अच्छा खासा नेविगेटर बनना चाहता है तो वो आदमी विंसेंट की मदद करने के लिए अपना हाथ बढ़ा रहा था। दरअसल उस आदमी ने विंसेंट से कहा कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें अच्छी खासी नौकरी दिला सकता हूँ। इसके लिए वो विंसेंट को जेरोमी नाम के एक आदमी के पास लेकर चला आता है। उसने बताया कि जेरोमी फर्स्ट क्लास से बिलोंग करता है, लेकिन कुछ ही समय उसका एक्सीडेंट होने के कारण वो अब बिल्कुल भी काम नहीं कर सकता और अब जेरोमी चाहता है कि वो अपनी आइडेंटिटी किसी और को बेच दे, यानी कि अगर विंसेंट चाहे तो वो जेरोमी की सारी आइडेंटिटी अपने पास लेकर फर्स्ट क्लास की नौकरी कर सकता था। लेकिन इसके बदले विंसेंट को अपनी नौकरी का एक चौथाई हिस्सा जेरोमी को देना होगा। विंसेंट भी बहुत ज्यादा सोचने के बाद ये सारी चीजों को मान लेता है। इसीलिए अब वो मैनेजर जेरोमी की सारी आइडेंटिटी यानी कि फिंगरप्रिंट से लेके उसके आंखों के रेटिना तक को कॉपी कर लेता है और सेम वैसा का वैसा विंसेंट के लिए बना देता है। मैनेजर ने तो जेरोमी के बाल भी निकालकर विंसेंट पे लगा दिए होते हैं क्योंकि वो डीएनए के एकदम स्पेसिफिक मैच होता था। आगे चलकर कंपनी में विंसेंट का जब भी टेस्ट किया जाएगा तो उसके बालों के अंदर उन्हें जेरोमी के डीएनए मिलेंगे जो कि फर्स्ट क्लास से बिलोंग करते हैं। सारी चीजें अप्लाई करने के बाद विंसेंट अब पूरी तरीके से जेरोमी जैसा दिखने लगा था। अब अपनी पूरी तैयारी करके विंसेंट चला जाता है स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए। सिक्योरिटी वाले सबसे पहले विंसेंट की टेस्टिंग करते हैं और उसमें वो पास भी हो जाता है जो कि सारे जेरोमी के डीएनए मौजूद थे। थोड़ी ही देर बाद विंसेंट को उस कंपनी में जॉब भी मिल जाती है और अब विंसेंट पूरी तरीके से जेरोमी के ही आइडेंटिटी पर आगे के काम करेगा। अब सीन प्रेजेंट टाइम में आ जाता है जहां पर उनके ऑर्गेनाइजेशन में किसी एम्प्लॉय का मर्डर हो चुका था। पुलिस वाले तो जल्द से जल्द आकर सारे सबूत इकट्ठा कर रहे होते हैं कि इसका दोषी कौन हो सकता है। छानबीन के दौरान पुलिस वालों को एक बाल मिलता है जो और किसी का नहीं बल्कि विंसेंट का था। वहीं विंसेंट तो इन सारी चीजों से एकदम अनजान था। अब हमें जेरोमी की एक दोस्त ईरिन दिखाई जाती है जो कहीं ना कहीं जेरोमी पर ही शक कर रही थी क्योंकि उसका बिहेवियर पहले से काफी ज्यादा अजीब होता है। अब पुलिस वालों को विंसेंट का जो असली बाल मिला था उसकी रिपोर्ट्स आ गए होते हैं, लेकिन ईरीन का शक तो पूरी तरीके से जेरोमी के ऊपर था। इसीलिए वो सबसे पहले जेरोमी के पास जाकर उसके कंधे पर रखा हुआ एक छोटा सा बाल लेकर आ जाती है और ये बाल विंसेंट का नहीं बल्कि जेरोमी का था जो वो जानबूझकर वहीं पर रखता है, जिससे कि कोई अगर उसका टेस्ट करे तो ये डीएनए जेरोमी का ही मैच हो। अब जब ईरीन उन दोनों बालों की डीएनए को टेस्ट करती है तो पता चला कि ये दोनों अलग हैं, यानी कि उसका जेरोमी पर शक करना बिल्कुल गलत था। ईरीन तो जेरोमी यानी कि विंसेंट के पास आकर माफी भी मांगती है कि उसने बिना पूछे उसके बालों के डीएनए का टेस्ट किया था, बट वो उसमें गलत साबित हो गई।
इरीन तो विंसेंट को बता रही थी कि मैं बचपन से ही एक एस्ट्रोनॉट बनना चाहती थी, लेकिन फर्स्ट क्लास से बिलोंग करने के बावजूद भी मुझे हार्ट प्रॉब्लम हो चुकी थी और इसी वजह से मैं इन सारे स्पेस रिसर्च प्रोग्राम में शामिल नहीं हो पा रही थी। विंसेंट भी इरीन की बातों को बड़े ध्यान से सुनता है। अब बातें करते हुए विंसेंट और इरीन कार में बैठकर कहीं दूर निकल जाते हैं। थोड़ी देर बाद टनल में सभी पुलिस वाले चेकिंग कर रहे थे कि किसी ने अपनी आंखों में कॉन्टैक्ट लेंसेज तो नहीं पहने हैं। जब विंसेंट अपनी कार लेकर वहां पहुंचता है तो उसने तुरंत ही अपने आंखों के कॉन्टैक्ट लेंसेज निकाल दिए थे। इन सारी चीजों से विंसेंट को ठीक से दिखाई ही नहीं देता। अच्छी बात तो ये थी कि वो पुलिस वालों की सिक्योरिटी चेकिंग से पास हो गया था, लेकिन यहाँ इरीन को अब वापस से शक होने लगता है क्योंकि विंसेंट की आंखों का कलर चेंज हो चुका था और वो तो उसके ऊपर अब पूरी तरीके से नजर भी रखती है। अब यहाँ ऑफिसर्स को जो विंसेंट का बाल मिला था उसकी पूरी रिपोर्ट्स आ चुकी होती हैं। उन्हें ये पता चल चुका था कि बाल में जो डीएनए मिला है वो विंसेंट नाम के किसी एम्प्लॉय का था और ये सेकंड क्लास से बिलोंग करता है जो हमारी कंपनी में कोई छोटा मोटा काम किया करता था। लेकिन ऑफिसर्स को पता था कि उस विंसेंट नाम के आदमी को ढूंढना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि अब तो विंसेंट ने अपना पूरा हुलिया और सारे फिंगरप्रिंट चेंज कर लिए होते हैं जेरोमी के नाम से, यानी कि वो जेरोमी की पूरी जगह ले चुका था कंपनी में। अब हमें विंसेंट और इरीन दिखाई जाती है जो एक पार्टी में जाकर काफी एंजॉय कर रहे थे। इरीन और विंसेंट कहीं ना कहीं एक दूसरे को पसंद भी करने लगते हैं, लेकिन इरीन का शक अभी तक विंसेंट से खत्म नहीं हुआ था। वहाँ सिक्योरिटी वाले जब अपनी छानबीन कर रहे थे तब उन्हें जेरोमी और विंसेंट का चेहरा ऑलमोस्ट सिमिलर लगता है, इसीलिए अब उन्हें पूरा शक हो गया था विंसेंट के ऊपर और अब वो अपनी कार्रवाई करने के लिए इस केस को आगे बढ़ाते हैं। उन सभी ने प्लान बनाया था कि वो जेरोमी के घर पर जाकर इन सारी चीजों का पता लगाएंगे, बट अब ये बातें विंसेंट को भी कहीं ना कहीं से पता चल जाती हैं, इसीलिए उसने तुरंत ही असली वाले जेरोमी को कॉल कर दिया था और इस बारे में इन्फॉर्म कर दिया होता है। अब जेरोमी जो कि घर पर ही मौजूद था उसने सारी चीजें एकदम ठीक कर दी थी और विंसेंट की तरह बिहेव करते हुए उसके कपड़े पहन लेता है। हालांकि जेरोमी के दोनों पैर काम नहीं करते थे, लेकिन वो किसी भी तरीके से चेयर पर बैठता है और ऐसा एक्टिंग करता है कि उसे कुछ नहीं हुआ। थोड़ी ही देर में जेरोमी के घर पर सिक्योरिटी वाले आ गए थे जिनके साथ इरीन भी मौजूद होती है। इरीन ने तो अब जेरोमी का ब्लड टेस्ट किया जो कि सेम टू सेम मैच हो जाता है कंपनी के अंदर मौजूद डेटा के अंदर से। लेकिन वो जैसे ही और भी टेस्टिंग के लिए आगे बढ़ते तभी ऑफिसर्स को कॉल आ गया था कि हमने असली मुजरिम को पकड़ लिया है। दरअसल ये काम और किसी ने नहीं बल्कि उनके मिशन के हेड ने ही किया था। टाइटन पर जो मिशन जा रहा था उसमें से एक एम्प्लॉय नहीं चाहता था कि ये मिशन कंप्लीट हो, इसीलिए लीडर ने एम्प्लॉय को जान से ही मार दिया जिससे कि वो उनके मिशन में बाधा न बन सके। हालांकि ये केस पूरी तरीके से सॉल्व हो चुका होता है, लेकिन पुलिस वालों को अभी भी विंसेंट के ऊपर शक था। अब विंसेंट जब हमेशा की तरह अपने डेस्क पर जा रहा होता है काम करने के लिए, तभी उसने नोटिस किया कि उसके डेस्क पर तो एक पुलिस ऑफिसर बैठा हुआ है जो कुछ छानबीन कर रहा था। वो ऑफिसर तो खड़ा होकर कह रहा था कि मुझे अब सारी सच्चाई पता चल चुकी है। बाद में विंसेंट को पता चला कि ये ऑफिसर उसी का भाई एंटोन है जो कि अब पुलिस के एक अच्छे दर्जे पर पहुंच चुका था।
एंटोन अपने भाई को बताता है कि जब तुम घर छोड़कर गए थे तो हमारे मॉम एंड डैड इसे सहन नहीं कर पाए और उन्होंने अपनी जान दे दी, और इन सारी चीजों के लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। एंटोन तो विंसेंट को सीधे बोल रहा था कि तुम पुलिस वालों को सरेंडर कर दो, नहीं तो तुम्हारे लिए काफी बुरा हो जाएगा। बट विंसेंट अपने भाई को कहता है कि तुम इस बारे में किसी को नहीं बताओगे और मैं अपने सपने को पूरा करके ही रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। एंटोन और विंसेंट बातें करते हुए समुद्र के किनारे आ जाते हैं, जहां पर एंटोन ने विंसेंट को एक बार फिर से स्विमिंग के कॉम्पिटिशन के लिए चैलेंज किया था। उस, उसने कहा कि अगर मैं इस चैलेंज को जीत गया तो मैं तुम्हारी असलियत सभी को बता दूंगा। और अब बिना देरी के उन दोनों के बीच एक छोटा सा स्विमिंग कॉम्पिटिशन चालू हो जाता है। शुरुआत से ही विंसेंट एंटोन से आगे निकल चुका था। एंटोन को तो बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता कि विंसेंट ये सारी चीजें कैसे कर ले रहा है। एंटोन के अंदर तो डायनेमिक डीएनए मौजूद होते हैं जिससे कि वो काफी अच्छी एबिलिटीज रखता था, लेकिन इसके बावजूद भी विंसेंट उसे हमेशा जीतता ही आ रहा होता है। एंटोन ने तो सच में विंसेंट से पूछा कि तुम ये सब कैसे कर लेते हो, बल्कि तुम्हें तो एक खतरनाक बीमारी थी जिसकी वजह से तुम्हारे पास कुछ ही साल मौजूद थे। विंसेंट बताता है कि मैंने अपनी काबिलियत को कभी भी नीचे नहीं गिराया, मुझे जो लगता था मैंने वही किया। ये सुनने के बाद एंटोन तो अब वहां पर बेहोश हो जाता है। विंसेंट एंटोन को कैसे भी बचाकर किनारे पर लेकर आ गया था और अब हारने के बाद एंटोन ने डिसाइड किया कि वो विंसेंट के बारे में किसी को कुछ नहीं बताएगा। यहाँ कुछ समय बीतने के बाद वो पल भी आ चुका था जब विंसेंट मिशन के लिए टाइटन प्लेनेट पर जाएगा। इरिन भी विंसेंट की इस अचीवमेंट से काफी ज्यादा खुश होती है, लेकिन विंसेंट इस तरीके से इरिन को गुमराह करके नहीं रखना चाहता था, इसीलिए विंसेंट ने अपना असली बाल तोड़कर इरिन को दे दिया होता है, जिससे कि वो उसे टेस्ट करके सच्चाई जान सके। पर इरिन ने पता नहीं क्यों उस बाल को नीचे गिरा दिया था, क्योंकि उसे कुछ नहीं फर्क पड़ता कि जेरोमी के पीछे कोई भी हो। विंसेंट तो आखिरी बार जेरोमी से भी मिलने जाता है, जो अब काफी अच्छे दोस्त बन चुके थे। जेरोमी ने तो विंसेंट के लिए अपने यूरिन सैंपल्स और ब्लड सैंपल्स भी रख दिए होते हैं, जिससे कि वो उसका यूज कर सके, क्योंकि जेरोमी अब इन सारी चीजों को छोड़कर एक लंबी छुट्टी पर जा रहा था। उसने जाने से पहले विंसेंट को एक लेटर दे दिया होता है, जो कि उसे स्पेसशिप में जाने पर खोल के पढ़ने के लिए कह रहा था। और अब विंसेंट सारी चीजें सॉर्ट आउट करने के बाद स्पेसशिप के अंदर आ गया था, जो टाइटन ग्रह की तरफ रवाना होने वाली थी। लेकिन उसे बिल्कुल भी नहीं पता होता कि एक फाइनल टेस्टिंग अभी भी बाकी होती है मिशन में जाने के लिए। डॉक्टर विंसेंट को उसका ब्लड और यूरिन सैंपल्स इकट्ठा करने के लिए कह रहे थे और यहाँ विंसेंट अपने साथ जेरोमी का कोई भी सैंपल साथ नहीं लाया होता। टेस्ट होने पर जब रिजल्ट आता है तब डॉक्टर को ये पता चल चुका था कि ये जेरोमी नहीं बल्कि विंसेंट है, लेकिन वो ये सारी बातें अपने ऑफिशियल्स को नहीं बताते, क्योंकि डॉक्टर कह रहे थे कि मेरा बेटा तुम्हारा बहुत ही बड़ा फैन है, क्योंकि विंसेंट ने सेकंड क्लास से बिलोंग करने के बावजूद भी इतनी बड़ी जॉब अपने नाम कर ली होती है। इसीलिए अब डॉक्टर को सच्चाई पता चलने के बावजूद भी उसने विंसेंट को वैलिड का कार्ड दे दिया था, यानी कि विंसेंट अब उस मिशन के अंदर जा सकता है। सारे एस्ट्रोनॉट्स और नेविगेटर स्पेसशिप के अंदर चले गए थे और वो तुरंत ही लॉन्च हो जाती है गहरे अंतरिक्ष की तरफ। विंसेंट तो अब जेरोमी का दिया हुआ वो लेटर पढ़ रहा था। उसे पता चला कि जेरोमी ने खुद की जान ले ली थी क्योंकि वो इस जिंदगी से खुश नहीं होता।
और अब विंसेंट पूरी टीम के साथ गहरे गैलेक्सी के अंदर चला ही जाता है। विंसेंट तो गहरे अंतरिक्ष में जाते समय यही सोच रहा था कि क्या उसने सही किया भी कि नहीं। उसने अपने सपने पूरे करने के लिए फैमिली वालों को ही छोड़ दिया। अब कहीं ना कहीं विंसेंट को रिग्रेट होने लगता है, बट शायद उसके लिए काफी ज्यादा देर हो चुकी थी। और इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।